गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज आपके सामने मैं एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ, PHRASES AND CLAUSE। फ्रेज और क्लॉज। फ्रेज क्या होता है पहले वो समझते हैं। फ्रेज का मतलब होता है, फ्रेज का मतलब होता है एक ऐसा group of words, group of words जिसका अपना मीनिंग तो हो लेकिन कंप्लीट मीनिंग ना हो। जैसे मैंने लिख दिया in the car, in the car, तो ये कोई पूरा सेंटेंस बनना है? नहीं बनना है। और इसमें कोई अपना सब्जेक्ट है? नहीं है। अपना कोई ऑब्जेक्ट, अपना कोई वर्ब है? नहीं है। तो अपनी कोई सब्जेक्ट ना हो, अपना कोई वर्ब ना हो, लेकिन एक कंप्लीट मीनिंग निकालते हुए भी कंप्लीट मीनिंग नहीं निकालें तो उसको बोलेंगे फ्रेज। क्या बोलेंगे? फ्रेज। जैसे मैंने कहा a good teacher, a good teacher, a good teacher, तो स-, स-, शब्द सही लिखे हुए हैं, शब्द सही लिखे हुए हैं अ गुड टीचर, लेकिन इसमें अपनी कोई वर्ब है? नहीं है। अपना कोई सब्जेक्ट है? नहीं है। तो इसको हम बोलेंगे क्या? फ्रेज। क्या बोलेंगे? फ्रेज। बात समझ में आई? तो फ्रेज का मतलब होता है, अ, सेंटेंस का एक टुकड़ा, इस तरीके से कह सकते हैं सेंटेंस का एक अंश, एक भाग, ठीक है, जिसका अपना मीनिंग तो होता है लेकिन कंप्लीट मीनिंग नहीं होता। अब फ्रेज की बात करें तो फ्रेज जो है तीन प्रकार के होते हैं, नाउन, एडजेक्टिव और एडवर्ब। फ्रेज जो है तीन प्रकार के होते हैं, नाउन फ्रेज, एडजेक्टिव फ्रेज और एडवर्ब फ्रेज। नाउन फ्रेज वो होगा जो व्हाट का रिप्लाई दे, क्या का रिप्लाई दे, किसका रिप्लाई दे, व्हाट का रिप्लाई दे, क्या का रिप्लाई दे। एडजेक्टिव फ्रेज वो होगा जो कौन सा का रिप्लाई दे, किसका रिप्लाई दे, कौन सा का। और एडवर्ब फ्रेज वो होगा जो कब का, क्यों का, कहाँ का और कैसे का, इन चारों का रिप्लाई देगा, वो क्या होगा आपका एडवर्ब फ्रेज। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। जैसे मैंने एक सेंटेंस लिखा, he is a, he is a poor boy, he is a poor boy, और मैं आपसे कहूँ ये कौन सा फ्रेज है, ये कौन सा फ्रेज है, तो ये कहलाएगा बेटा नाउन फ्रेज। क्या कहलाएगा? नाउन फ्रेज। क्यों कहलाएगा? क्योंकि वह क्या है या वह कौन है, वह क्या है, क्या का रिप्लाई दे रहा है, ये क्या नाउन फ्रेज है ना, तो इसको बोलेंगे हम क्या, नाउन फ्रेज। यानी क्या का रिप्लाई दे रहा है ना ये, he is a poor boy, वह है, वह क्या है, एक पुअर बॉय है, तो क्या का रिप्लाई से ये पूरा आंसर निकल के आ रहा है, तो ये आपका क्या हुआ, नाउन फ्रेज। अच्छा, नाउन फ्रेज, एडजेक्टिव फ्रेज पहचानने का, एडवर्ब फ्रेज पहचानने का एक दूसरा तरीका भी है। ज-, जिस फ्रेज में जो मेन वर्ड हो, जो मेन वर्ड हो ना, उसी का वो पूरा फ्रेज होता है। जैसे ऐसे पूरे फ्रेज में ए पुअर बॉय, इन तीनों शब्दों में मेन शब्द कौन सा है, बॉय। मेन शब्द कौन सा है, बॉय। और बॉय अपने आप में क्या होता है, नाउन। तो नाउन से मिलकर बना हुआ फ्रेज क्या कहलाएगा, नाउन फ्रेज। क्लियर? चलिए एक सेंटेंस और देखो। जैसे मैंने कहा he is the most He is the richest person, he is the richest person, he is the richest person. अब मैंने कहा कि ये आपको बताना है आपको ये कौन सा फ्रेज है, तो ये कौन सा फ्रेज होगा बेटा? ये होगा आपका नाउन फ्रेज। वह है, वह क्या है? द रिचेस्ट पर्सन। तो क्या का रिप्लाई दे रहा है? और वैसे भी ऐसे देख सकते हो आप कि इसमें द मेन वर्ड है, रिचेस्ट मेन वर्ड है या पर्सन, पर्सन मेन वर्ड है। पर्सन अपने आप में क्या होता है? नाउन। तो नाउन से मिलकर बना हुआ फ्रेज क्या कहलाएगा? नाउन फ्रेज। क्लियर? चलिए एक सेंटेंस और देख लो। <clears throat> जैसे मैंने कहा Ravan comma the king of, the king of Lanka was killed by Ram, was killed by Ram. अब पूछा गया कि ये फ्रेज बताइए, ये फ्रेज कौन सा है? Ravan the king of Lanka was killed by Ram, was killed by Ram. Ravan जो किस कहाँ का राजा था? लंका का। जो कहाँ का राजा था? लंका का। किसके द्वारा मारा गया? राम के द्वारा। तो ये द किंग ऑफ लंका किसके लिए आया है? राम, रावण के लिए आया है ना, रावण के लिए आया है। ये पूरा फ्रेज, ये और ये इक्वल है, ये रावण और ये वाला फ्रेज दोनों इक्वल है। जब ये नाउन है तो ये भी क्या होगा भाई? रावण, जो रावण व्यक्ति था और द किंग ऑफ लंका, और लंका का जो राजा था वो एक ही व्यक्ति तो था। तो रावण आपका क्या है? नाउन। तो ये भी फ्रेज आपका क्या हुआ? नाउन। चूंकि अब ये फ्रेज में लिखा हुआ है इसको लिखते हैं नाउन फ्रेज। बात समझ में आई? ये भी आपका नाउन था, इसके इक्विवेलेंट ये है द किंग ऑफ लंका, तो ये भी आपका क्या हुआ? नाउन। अब ये फ्रेज में लिखा हुआ है तो इसको बोल देंगे नाउन फ्रेज। क्लियर हो रहा है ना सबको? तो नाउन फ्रेज का मतलब होता है नाउन से मिलकर बना हुआ फ्रेज, नाउन से मिलकर बना हुआ फ्रेज। और वो रिप्लाई किसका देगा? क्या का, क्या का देगा या फिर कौन का देगा? क्या का रिप्लाई देगा या फिर कौन का देगा? क्लियर? एक फोर्थ एग्जाम्पल और समझ लो। जैसे मैंने कहा he bought a new, new bag, he bought a new bag. तो यहाँ पर पूछा जा रहा है ये क्या है, ये कौन सा फ्रेज है? तो ही आपका क्या है? सब्जेक्ट, बॉट आपकी क्या है? वर्ब, और ये पूरा शब्द क्या है? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट सेंटेंस में या तो नाउन होते हैं या प्रोनाउन होते हैं, नाउन होते हैं या प्रोनाउन होते हैं। बात समझ में आ रही है? तो आ न्यू बैग में कौन सा मेन वर्ड है? बैग। बैग आपका क्या है? मेन वर्ड है। तो बैग आपका नाउन होता है, तो नाउन से मिलकर बना हुआ फ्रेज क्या कहलाएगा? नाउन फ्रेज। क्लियर? चलिए अब बात कर लेते हैं एडजेक्टिव फ्रेज की। एडजेक्टिव फ्रेज क्या होता है?
एडजेक्टिव तो आप जानते ही हैं, जो नाउन के बारे में बताए, नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताए, वो आपका क्या होता है? एडजेक्टिव। क्या होता है? एडजेक्टिव। जैसे ध्यान से देखो, the boy in the car, the boy in the car is, the boy in the car is reading a newspaper, newspaper. ध्यान से देखना, the boy in the car is reading a newspaper, ठीक है। अब इसमें पूछा गया कि इन द कार कौन सा फ्रेज है, इन द कार कौन सा फ्रेज है, तो ये इन द कार किसके लिए आ रहा है? बॉय के लिए आ रहा है। ये जो इन द कार है, कार में कौन है? बॉय है। कार में कौन है? बॉय, है ना। तो ये जो इन द कार जो फ्रेज आ रहा है वो किसके लिए आ रहा है? बॉय के लिए आ रहा है। बॉय क्या है? नाउन। और नाउन की जो विशेषता बता दे, नाउन की जो विशेषता बता दे, उसकी पोजीशन बता दे, उसकी कंडीशन बता दे, उसकी क्वालिटी बता दे, उसका नंबर बता दे, है ना। तो नाउन के बारे में जो कुछ भी बता दे वो क्या होता है आपका? एडजेक्टिव। क्या होता है आपका? एडजेक्टिव। तो ये फ्रेज में दिया हुआ है, इसीलिए इसको बोल देंगे एडजेक्टिवल फ्रेज। क्या बोल देंगे? Adjectival phrase. The boy in the car is reading a newspaper. लड़का, कौन सा लड़का, कौन सा लड़का, कौन सा का रिप्लाई आ रहा है ना, कौन सा लड़का जो कार में, कौन सा लड़का जो कार में is reading a newspaper. Clear? एक सेंटेंस और देखो, जैसे मैंने कहा the girl with blue eyes, the girl with blue eyes is smiling. लड़की कैसी आंखों वाली? नीली आंखों वाली। लड़की नीली आंखों वाली इज स्माइलिंग, मुस्कुरा रही है। अब ये जो नीली आंखों वाली जो ये, ये, ये जो फ्रेज दिया हुआ है वो किसके लिए दिया हुआ है? नीली आंखों वाली कौन है? लड़की है। लड़की कौन है बेटा? नाउन। अब नाउन के बारे में जो विशेषता बताए, नाउन के बारे में जो बताए वो कौन होता है? एडजेक्टिव। अब चूंकि ये फ्रेज में इसीलिए इसको बोल देंगे क्या? एडजेक्टिवल फ्रेज। क्या बोल देंगे? एडजेक्टिवल फ्रेज। क्लियर हो रहा है ना सबको? एक और देखो, मैंने कहा the teacher in the class, the teacher in the class is teaching English, teaching English. ध्यान से देखना, टीचर जो क्लास में है वो क्या कर रहा है? टीचिंग English, English पढ़ा रहा है। टीचर जो क्लास में है वो क्या कर रहा है? English पढ़ा रहा है। तो यहाँ पर in the class, in the class phrase किसके लिए आया है? टीचर के लिए आया है। ये आपका क्या है? नाउन। तो नाउन से मिलकर बना हुआ फ्रेज क्या कहलाएगा आपका? एडजेक्टिवल फ्रेज। क्या कहलाएगा? एडजेक्टिवल फ्रेज। टीचर, कौन सा टीचर? जो क्लास में, कौन सा का रिप्लाई आ रहा है ना, कौन सा टीचर जो क्लास में है, इज टीचिंग English. क्लियर? बात समझ में आई ना? तो नाउन क्या का रिप्लाई देगा, एडजेक्टिव आपका कौन सा का रिप्लाई देगा। क्लियर? चलिए अब बात कर लेते हैं एडवर्ब फ्रेज की। एडवर्ब फ्रेज की बात कर लेते हैं। अब बात करते हैं एडवर्ब फ्रेज की। एडवर्ब फ्रेज होता है जो कब का, क्यों का, कहाँ का और कैसे का रिप्लाई दे। जैसे मैंने कहा he went to Agra, he went to Agra on Sunday, on Sunday, on Sunday अगर पूछा है कौन सा फ्रेज है, ही वेंट टू आगरा, वह आगरा गया, कब गया, काय का रिप्लाई आ रहा है, कब का, कब का आ रहा है ना, तो ये आपका कौन सा फ्रेज हो जाएगा, एडवर्ब फ्रेज। कौन सा फ्रेज हो जाएगा, एडवर्ब फ्रेज। बात समझ में आई ना, कब का, क्यों का, कहाँ का, कैसे का, अगर इन चारों का रिप्लाई दे रहा है तो आपका कौन सा फ्रेज होगा, एडवर्ब फ्रेज। एक सेंट-, एक सेंटेंस और देखो, जैसे मैंने कहा ही, जैसे मैंने कहा he taught me very carefully, very carefully, उसने मुझे बड़ी सावधानी से पढ़ाया, उसे, उसने मुझे बड़ी सावधानी से पढ़ाया। तो यहाँ पर पूछा जाए कि वेरी केयरफुली कौन सा फ्रेज है, तो उसने मुझे पढ़ाया, कैसे पढ़ाया, उसने मुझे पढ़ाया, कैसे पढ़ाया, कैसे का रिप्लाई आ रहा है ना, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एडवर्ब फ्रेज। क्या हो जाएगा, एडवर्ब फ्रेज। बात समझ में आ रही है ना। एक सेंटेंस और देख लो, जैसे मैंने कहा Ram bought a ticket, Ram bought a ticket to watch a movie, to watch a movie. Ram ने एक टिकट खरीदा, क्या, क्या देखने के लिए, मूवी, मूवी देखने के लिए, है ना। तो अगर आपसे पूछा है टू वॉच अ मूवी, ये कौन सा फ्रेज है, तो फ्रेज का रिप्लाई देखो कैसे निकालेंगे। राम ने एक टिकट खरीदा, क्यों, टिकट खरीदने का पर्पज क्या था, राम ने टिकट क्यों खरीदा, क्यों खरीदा, to watch a movie, movie को देखने के लिए। तो क्यों का रिप्लाई आ रहा है, ये आपका क्या हो गया, एडवर्ब फ्रेज। बात समझ में आ रही है ना। तो कब का, क्यों का, कहाँ का और कैसे का रिप्लाई अगर आए तो आपका क्या होगा, एडवर्ब फ्रेज। क्लियर। एक सेंटेंस और देखो, जैसे मैंने बोला I go for a walk, I go for a walk, मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ, कहाँ जाता हूँ, मैं जाता हूँ, कहाँ जाता हूँ, कहाँ का रिप्लाई आ रहा है ना, कहाँ का रिप्लाई आ रहा है, तो आपका ये क्या हो जाएगा, adverb phrase. Clear, I hope सबकी समझ में आ गए होंगे। नाउन क्या या कौन का रिप्लाई देता है, एडजेक्टिव कौन सा का रिप्लाई देता है, एडवर्ब कब, क्यों, कहाँ, कैसे का रिप्लाई देता है। क्लियर। चलिए अगला टॉपिक है आपका क्लॉज। क्लॉज देखिए बेटा, क्लॉज का मतलब समझ लो पहले क्या होता है। क्लॉज का मतलब होता है सेंटेंस का एक छोटा हिस्सा, यानी उपवाक्य कह सकते हैं इसको। क्या कह सकते हैं? उपवाक्य। इसमें अपना सब्जेक्ट भी होता है और अपनी वर्ब भी होती है। अपना खुद का सब्जेक्ट भी होता है और अपनी खुद की वर्ब भी होती है। और ये किसी कंजक्शन से कनेक्ट होगा, किसी कंजक्शन से कनेक्ट होगा। किससे कनेक्ट होगा? किसी कंजक्शन से। क्लॉज भी आपके तीन प्रकार के होते हैं, नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव क्लॉज और एडवर्ब क्लॉज। ठीक है, नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव क्लॉज और एडवर्ब क्लॉज। ठीक है, नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव क्लॉज और एडवर्ब क्लॉज। नाउन वही सिस्टम है। नाउन आपका क्या क्या का रिप्लाई देगा? क्या का? नाउन रिप्लाई का देगा? क्या का? एडजेक्टिव किसका देगा? कौन सा का? एडवर्ब किसका देगा? कब, क्यों, कहाँ और कैसे का। ठीक है, कब, क्यों, कहाँ और कैसे का। सेंटेंस में समझते हैं इसको इंप्लीमेंट करके। जैसे मैंने कहा he said, he said that he would go there, he would go there. अब यहाँ पर देखो दैट से लेके, दैट से लेके ये पूरा क्लॉज बनना है। कंजक्शन है, अपना सब्जेक्ट भी है, अपनी वर्ब भी है। कंजक्शन भी है, अपना सब्जेक्ट भी है और अपनी वर्ब भी है। तो यहाँ पर ये पूरा क्लॉज हो गया, यहाँ पर एक पूरा क्या हो गया, ये क्लॉज हो गया। अब हमें पता लगाना है ये जो क्लॉज है वो कौन सा क्लॉज है, एडजेक्टिव क्लॉज है, नाउन क्लॉज है या एडवर्ब क्लॉज है। तो उसने कहा, उसने कहा, क्या कहा उसने कहा, क्या कहा, क्या कहा, that he would go, go there, कि वहां वहां जाएगा। क्लियर? तो क्या का रिप्लाई निकल के आ रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, नाउन क्लॉज। क्या हो जाएगा बेटा, नाउन क्लॉज। क्लियर? एक सेंटेंस और देख लो। जैसे मैंने कहा that he will die is certain, that he will die, कि वह मर जाएगा, ये बात क्या है, निश्चित है, ये बात निश्चित है। तो इस क्या है आपकी वर्ब, सर्टेन क्या है आपका कंप्लीमेंट, है ना। वर्ब से पहले क्या आता है आपका सब्जेक्ट, वर्ब से पहले क्या आता है आपका सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट सेंटेंस में क्या होते हैं, या तो नाउन या प्रोनाउन। तो प्रोनाउन तो होने से रहा, तो बचा क्या ये नाउन, तो उसको बोलेंगे क्या, नाउन क्लॉज। क्या निश्चित है, क्या निश्चित है कि वह मर जाएगा, क्या का रिप्लाई आ रहा है ना, क्या निश्चित है कि वह मर जाएगा। क्लियर? चलिए अब बात कर लेते हैं एडजेक्टिव क्लॉज की। एडजेक्टिव क्लॉज की, एडजेक्टिव क्लॉज देखो, जैसे मैंने कहा he saw the girl, he saw the girl who was singing a song, singing a song. ध्यान से देखो, he saw the girl who was singing a song, he saw the girl who was singing a song. उसने एक लड़की को देखा, उसने एक लड़की को देखा। कौन सी लड़की को देखा? कौन सी लड़की को देखा? जो गाना गा रही थी। तो कौन सा का रिप्लाई आ रहा है ना? आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बोलो, आ रहा है ना? उसने एक लड़की को देखा, कौन सी लड़की को देखा? जो एक गाना गा रही थी। लड़की की विशेषता बता रहा है, गर्ल की विशेषता ही तो बता रहा है ये क्लॉज। यहाँ पर देखो ये कंजक्शन दिया हुआ है, है ना, और अपनी वर्ब भी दी हुई है। कंजक्शन हालांकि यहाँ सब्जेक्ट का काम कर रहा है, ठीक है। तो ही सॉ द गर्ल, उसने एक लड़की को देखा जो गाना गा रही थी। तो कौन सी लड़की? जो गाना गा रही थी। नाउन, नाउन की विशेषता बता रहा है ये पूरा क्लॉज, नाउन की विशेषता बता रहा है ना। ये जो गाना गाने वाली लड़की है वो कौन है? यही तो है, यही तो है ना। तो नाउन की विशेषता बता दे वो क्या होती है? एडजेक्टिव होती है। एडजेक्टिव होती है तो इसको बोलते हैं क्या? एडजेक्टिवल क्लॉज। क्या बोल देंगे? एडजेक्टिवल क्लॉज। एक सेंटेंस और देखो, जैसे मैंने कहा I know the man whom you loved, I know the man whom you loved, I know the man, मैं उस आदमी को जानता हूं, मैं उस आदमी को जानता हूं जिसे तुम प्यार करते थे, जिसे तुम प्यार करते थे। तो मैं किस, कौन से आदमी को जानता हूं? मैं कौन से आदमी को जानता हूं जिसे तुम प्यार करते थे? तो ये जो, ये जो क्लॉज आ रहा है आपका, ये जो क्लॉज आ रहा है वो किसके लिए आ रहा है? मैन के लिए आ रहा है। तो नाउन के लिए आने वाला क्लॉज क्या होता है आपका? एडजेक्टिव क्लॉज। कौन सा क्लॉज होता है? Adjective clause. क्लियर? चलिए, तो क्या का रिप्लाई देगा वो आपका होगा नाउन क्लॉज। जो कौन सा का रिप्लाई देगा वो होगा आपका एडजेक्टिव क्लॉज। और जो कब, क्यों, कहाँ, कैसे का रिप्लाई देगा वो होगा आपका एडवर्ब क्लॉज। ठीक है, चलिए अब देखो आगे देखते हैं एडवर्ब क्लॉज के बारे में। एडवर्ब क्लॉज समझ लो, जैसे मैंने बोला he went, he went where he was born. He went, वह गया, कहाँ गया? जहां वो पैदा हुआ था। वह गया, कहाँ गया? जहां वो पैदा हुआ था। कहाँ का रिप्लाई आ रहा है ना? आ रहा है कि नहीं आ रहा है? वह गया, कहाँ गया? जहां वो पैदा हुआ था। तो ये कहाँ का रिप्लाई दे रहा है? ये आपका कहाँ का रिप्लाई दे रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा? एडवर्ब क्लॉज। क्या हो जाएगा? Adverb clause. क्लियर? एक सेंटेंस और देख लो, जैसे मैंने बोला He can not go to school, he can not go to school because he is ill, he is ill. वह स्कूल नहीं आ सकता क्योंकि वह, गलत हो गया ये थोड़ा सा, ऐसे लिखेंगे इसको, हाँ सही है, he can not go to school, he can not go to school because he is ill, ऐसा कर लो, ठीक है। तो he can not go to school, वह स्कूल नहीं आ सकता, वह स्कूल नहीं जा सकता। अब ये पूछा जाए ये कौन सा क्लॉज है, ये पूछा जाए ये कौन सा क्लॉज है, तो वह स्कूल नहीं आ सकता, क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि वह बीमार है। क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि वह क्या है, बीमार है। तो क्या, क्यों, कब, कैसे, इन सब का रिप्लाई देता है वो कौन होता है आपका, एडवर्ब क्लॉज। क्लियर? तो आई होप आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। ये आपका मैंने क्लियर करा दिया फ्रेज और क्लॉज। फ्रेज भी तीन प्रकार के, क्लॉज भी तीन प्रकार के, तीनों के मैंने एग्जाम्पल आपको दे दिए। आई होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। और अगर आज, आज की क्लास आपको अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर, शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि नया चैनल है, शेयर करेंगे आप तो मुझे भी और ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा, मैं भी और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाऊंगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।